आज आपको लेकर जा रही हो जिल्ली पाकिराले जो है जिल्ली लेक पर और ये जो चेके हैं ये है वेस्ट बेंगॉल की जारग्राम डिस्ट्रिक्ट पे जारग्राम को तीन टूरिजम सर्कित्स में बाटा गया है पहला है जारग्राम खुद दूसरा बेल पहाडी और तीसरा गोपी बल्लव पर जो की जारग्राम से लगबक 40-45 किलोमीटर दूर है हाथी बाड़ी से लगबक 10 किलोमीटर दूर है ये और जो जर्नी है वो क्या बताओं गाईस आपको 7 किलोमीटर अंदर आना होता है जंगल में जी हाँ जंगल के रस्ते से मैं यहां तक आई हूँ टूरिजम को प्रमोट करने के लिए रास्ता बहुत ही अच्छा बना दिया गया और अब मेरे दूसरे वीडियो में वो रस्ते का सफर भी जरूर देख पाएंगे जो मैंने शॉट्स डाल रखा है और मैं फाइनली पहुँची इस प्यारे से पाखी राले में और मैं तो आई हूँ मौन्सून के महीने में कुछ पक्षी मुझे दिखे जो कि शायद कैमरे में कैप्चन ही कर पाई हूँ पर अगर आप यहाँ ठंडी में आएंगे तो आपको कम से कम तेरह प्रजातियों के पक्षी देखने को जरूर मिलेंगे यहाँ पर बर्ड वाचिंग के लिए वाच्ट आवर बढाया गया है कई सारे sitting arrangements है और दो cottages भी है तो आप यहाँ आ करके अगर आप stay करना चाहो तो भी कर सकते हो rates are also reasonable almost 1000 रुपे, 1100 रुपे का package है और मैं आपको वीडियो के end में इनका visiting card भी जरूर दिखाऊंगी जिसके थूँ आप यहाँ booking कर सकते हो और यह जो timing है वो है 24 hours के लिए वो booking होती है अब जिस भी time पर check-in करोगे उससे 24 hours के लिए वो lodge, वो cottage आपका booked रहेगा and इस watch tower के नीचे कुछ birds इन लोगोंने पिजडे में कैद कर रखे थे and मुझे थोड़ा दुख हुआ इनहें देख करके actually क्योंकि अगर मैं पाकिराले आई हूँ तो मैं इन birds को खुला देखना चाहूंगी बर फिर हमने यहाँ पे लोगों से पूछा जो workers थे जो यहाँ पे caretakers थे तो उन्होंने बोला कि अगर हम यह चोटे पक्चियों को यहाँ छोड़ देंगे तो बड़े पक्ची ने harm करेंगे, damage करेंगे इसलिए इन्होंने, इन्हें के safeguard के लिए इन्हें यहाँ अंदर रखा है ऐसा reason दिया उन्होंने, I don't know यह कहां तक सच है अगर आपको शांती चाहिए, सुकून चाहिए तो बस अपनी गाड़ी निकालिए और अपना सफर शुरू कर दीजिए जिल्ली पाखिराले के लिए मैंने हाथी बारी में स्टे किया जो government guest house, government bungalow है आप चाहें तो इस पाखिराले के अंदर इस लेक के किनारे स्टे कर सकते हैं बट मुझे तोड़ा डर लग रहा था, इसलिए मैंने हाथी बारी ही opt किया यहां आप आए तो दो cottages हैं, अगर चार लोग आएंगे तो I would suggest कि अच्छा रहेगा दो लोग से better रहेगा दोनों cottages full रहेंगे ठंडी में आप आते हो तो bonfire कर सकते हो और रात में यहां का नजारा तो just wow होगा कर दो दो लोग इसरे दोग कि आते हो जाएंगे यहां आने के लिए एंट्री फी लगती है 20 रुपीज पर हैट जो मैंने पे किया आप भी अगर यहां आएंगे स्टे करेंगे फिर भी आपको यह 20 रुपीज तो देना ही पड़ेगा बारे बारे वहांदे आपको याटारी थे त. कि वहाइओ, उप्किन हैं आपको 5 मिंग यहां आपको करेंगे स्टे करेंगे स्टाभ।每 गगतेों आपको के लिए बारे घगांद। झाल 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 आप चाहें तो इस प्यारे से सुन्दर से लेग में पैडल बोटिंग भी कर सकते हैं अभी तो जादा लोग नहीं है तो बोटिंग लोग नहीं कर रहे बट अगर आप यहां विंटर में आएंगे तो लोगों की भीड भी मिलेगी बोटिंग भी मिलेगी और आप अराम से पोटिंग भी कर पाओगे यहां पर फिलाल बारिश हो रही है मौनसून जा रहा है ठंडी आ रही है तो मैंने ये टाइम ही आप्ट किया यहां की हर्याली ने मेरा मन मोह लिया यह जो ग्रीनरी है यह अगर आप गर्मी में आओगे तो नहीं मिलेगी देखने को आप मौनसून के बाद और विंटर में इस जगे पर आओ अगर सुकून चाहते हो शांती चाहते हो तो ठंड से पहले आजाओ जैसे मैं आई हूँ ठंड में आओगे तो भई मैं बता दू कि यह जो सिटिंग स्पेस है यह पूरा फुल मिलेगा आपको अगर बाद अपने नेक्स देस्टिनेशन के और बढ़ चलें अगर बाद बाद आपको अगर बाद आपको अगर बाद आपको अगर आपको अगरल समय आपको अगर आपको झाल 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 जानकारी के लिए इसका स्क्रीन शॉट ले लेना वाट्सअब डीटेल्स ये है जिल्ली पाखिराले का विजिटिंग काट् इमेल आईडी सब कुछ दिया रखा है इस पे झाल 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 झाल